केंद्र सरकार द्वारा कृषि संबंधित बिल लाने को लेकर नरसिंहपुर में भारतीय मजदूर किसान संघ के बैनर तले नरसिंहपुर में किसानों ने अर्धनग्न प्रदर्शन करते हुए इसे केंद्र सरकार का काला कानून बताया। किसानों ने आरोप लगाया है कि इस विधेयक में तीन प्रकार की खामियाँ हैं जिससे कि किसान संतुष्ट नहीं है। किसानों को भरोसे में लिए बिना और उनसे बातचीत किए बिना ये बिल लाया गया है, जिसका देश भर के किसान विरोध कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि इस बिल से किसानों अंग्रेजों की बर्बरता से भी बुरा विधेयक बताते हुए कहा कि इससे किसान मंडियों में अपना अनाज नहीं ले जा पाएँगे, क्योंकि मंडी के बाहर अब टैक्स नहीं लगेगा। इससे किसानों को उसकी उपज का सही दाम नहीं मिल सकेगा और धीरे धीरे मंडी भी समाप्त हो जाएगी और बिचौलियों का राज हो जाएगा। किसानों का आरोप है कि सरकार ने यह कदम एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य को खत्म करने के लिए साजिश के तहत इस विधेयक को लेकर आई है और ये पूर्णतः किसान विरोधी है, इसलिए इसका विरोध किया जा रहा है। इससे ऐसे प्रावधान किए जाएँ जिसमें कि किसान न्यायालय की शरण नहीं ले जा सकता। इससे साफ जाहिर होता है कि सरकार निरंकुश तरीके से जबरन दिल को छूकर किसानों का हनन करना चाहती है। किसानों ने सरकार की मंशा पर सवाल खड़े करते हुए ये भी कहा है कि मल्टीनेशनल कंपनियाँ अनाज के व्यापार में आएँगी, जिससे कि एमएसपी पर भी किसानों के वाजिब दाम नहीं मिल पाएँगे और वो बिचौलियों के माध्यम से मंडी के बाहर ही खरीदी को प्रोत्साहित करेंगे, जिससे किसानों का आर्थिक नुकसान होगा। इस काले कानून का इसलिए हम विरोध कर रहे हैं और इसी चलते आज किसानों को एक बार फिर सड़क पर उतरकर अपनी हक की लड़ाई लड़ने पर मजबूर होना पड़ रहा है। और यदि सरकार ने हमारी बातों को नजरअंदाज किया और किसानों की अनदेखी की तो आने वाले दिनों में सरकार का इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा और एक बड़ा जन आंदोलन केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ खड़ा होगा। वहीं दूसरी ओर प्रदर्शनकारी किसानों की समस्याओं को सुनने के बजाय प्रशासन उनसे उन्हें हर समय धमकाता नजर आया है और उन पर बिना अनुमति प्रदर्शन करने और मास्क ना पहनने का आरोप लगाते हुए उन पर मामला दर्ज करने की बात कहकर, जिससे आने वाले दिनों में प्रशासन और किसानों के बीच टकराव की स्थिति निर्मित हो सकती है।
आ, सबसे पहले तो हम बात करेंगे, आज हम जो धरना प्रदर्शन विरोध आंदोलन जो कर रहे हैं उसमें हम आज तीन ज्ञापन यहाँ देने के लिए माननीय कलेक्टर महोदय के पास आए हुए हैं, जिसमें सबसे पहला ज्ञापन हमारा माननीय प्रधानमंत्री जी को है कि जो तीन अध्यादेश इस कोरोना काल में जिसकी कोई भी आवश्यकता नहीं थी, ऐसे काले कानून को जो लागू किया गया है, बिना बिना किसान संगठनों से सलाह किए हुए, बिना विपक्ष से सलाह किए हुए, बिना किसी से भी किसान से भी बात किए हुए ये तीन अध्यादेश ज़बरदस्ती हम पे थोप दिए गए हैं, जो काले कानून हैं, जिसमें कि अब कोई भी व्यापार कोई भी व्यापारी बन सकता है, उसको एक पैन कार्ड चाहिए, पैन कार्ड के माध्यम से कोई भी किसान की फसल खरीद सकता है। दूसरी बात है कि वो अब मंडियों में जो टैक्स लगता था जब खरीदी बिक्री होती थी, तो मंडियों में उनका कहना है कि मंडी के अंदर टैक्स लगेगा, मंडी के अंदर खरीदी बिक्री, मंडी के बाहर अगर खरीदी बिक्री होगी तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो किसान भी अंदर क्यों ले जाएगा और व्यापारी भी अंदर क्यों ले जाएगा? तो धीरे धीरे ये मंडियाँ समाप्त हो जाएँगी। सरकार की मंशा पूर्णतः हमें नज़र आती है कि ये समर्थन मूल्य पे खरीदी बंद करना चाहते हैं।
चूँकि क्या है, आप सभी लोगों के पत्रकारों के संज्ञान में बात होगी कि पंजाब और हरियाणा में तीन अध्यादेशों का काफ़ी भारी पुरजोर तरीके से किसान विरोध कर रहा है। वो इसलिए किया जा रहा है क्योंकि किसान से न्यायालय न्यायालय जाने का अधिकार छीना गया है उस कानून में। उस कानून में एमएसपी को एक नाम के लिए बस रखा गया है। एमएसपी को उसके नीचे कहीं कोई खरीद होती है तो उस पर किसी भी प्रकार के न्यायालय प्रक्रिया करने का कोई प्रावधान नहीं है। इस तरीके से किसान को भविष्य में प्राइवेटाइजेशन की तरफ ढकेला जा रहा है। इसमें जो छोटे व्यापारी है, किसान है, मजदूर है, इनका भविष्य में आने वाले जो समस्याएँ हैं वो इस तरीके से हैं कि जब बड़ी मल्टी मल्टीनेशनल कंपनी आपके बीच आके व्यापार करेंगी तो मेरे को मेरे को क्या आप भी सहमत होंगे कि वो नहीं सरवाइव कर पाएंगे छोटे किसान, छोटे व्यापारी या छोटे मजदूर किसान संगठन। और मल्टीनेशनल मल्टीनेशनल कंपनियों के हाथों इस सेक्टर को, एग्रीकल्चर सेक्टर को बेचने की तैयारी में है नरेंद्र मोदी सरकार, और हम उसका पुरजोर तरीके से विरोध करते हैं। इन तीन एक तीन काले कानूनों का हम अपने किसान संगठन के माध्यम से नरसिंहपुर ज़िले में सौ प्रतिशत विरोध करते हैं।